हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो लांट फॉर नॉलेज, जैसे कि आप लोग जानते हैं, WBSCDC ने अपना ओफिस एक्ज़ोटी के पोस्ट के लिए एक्जाम कंड़क्ट किया था, यह एक्जाम आप लोग का 9th June 2019 में हुआ था, बट अनफॉर्जनेटली यह एक्जाम कैंसिल आउ से आप लोग देख सकते हैं, और फ्रेंड्स, यह जो कुस्टेन का PDF यह आप लोग को डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा, एंड के आप लोग हमारे टेलिगाम गूप में भी जॉइंट होके, यह PDF डाउनलोड कर सकते हैं, तो चले फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहला आप लोग का जनरल एविलने सेक्शन है, यहां पे जितने भी कुस्टेन्स आपके देखिए, यलो कलर में मार्क करके रखें, यह सब ऑफिशियल आंसर की है, उन्होंने ऑफिशियल आंसर की प्रोवाइड कर आ दिया था, देन उसके बाद मैंने यह सब को मार् करता है कोड, यह सर बांस पीकॉक थे, देन सिलिकोन वैली हम बैंगलूरू को बोलते हैं, इस दो के चेयर परसन तब भी केसी बान थे, अभी भी केसी बान ही है, देनेक्ट शिक्स इस्ट इन एसियन समीट, फिफ्टिंथ इंडियन एसियन एकोनोमिक मिनिस्ट्री हेल्ड यह सिंगापूर में हैल हुआ था, यह तब का करेंट एफर्स था, करेंट एफर्स से तीन से चार कोस्चन आते हैं, आपनों के टोटल फिफ्टीन कोस्चन होते हैं, यहाँ पे जर्नेल अवेर्नेस में, तो फिफ्टीन से चार कोस्चन आपके करेंट एफर्स से आते हैं, ये फिलिपिन्स की सरकार देती है और इस बार किसने जीता हमारे इंडिया के जर्नलिस्ट एंडी टीवी के जर्नलिस्ट रविस्कुमान जीता था इन जीता था, ये नेवी के साथ हुआ था नेवी में हुआ था तो ये नेवी से अस्याटेटेड है ये सिंगापूर में डेटा सेंटर ओपन किया था, ये क्रिंट इफर्स का कोश्चन था नेज्ट गूगल हैं जिन फॉर साइंटिस्ट्स कॉल्ड उसे डेटा सेट सर्च बोलते हैं तेंट नमबर हुई इस दा पंचायत एंड रूरल डेवलोप्मेंट मिनिस्टर इन वेस्ट बेंगोली यह हमारे सुब्रोतो मुखर जी है option D करेक्ट है यहां पर सब मैंने mark करके रखा हुआ है the next 11th who has become first honorary ambassador of लाल बहादूर सास्त्री मेमोरियल फांडेशन यह करेंटर का गोश्चन नहां तबका यह अक्से कुमार थे तबके the next 12th number who won 14th grand slam tennis तुछाने यह 14th number grand slam था यह नवाग जोगवेकिन जीता था तो correct answer option C था then 13 in September 2018 सागर मत्था friendship 2 exercise यह कहां पर हुआ था यह चाइना में हुआ था and सागर मत्था हम किसे बोलते है नेपाल में जो अप लोगा Everest है अवरेस्ट में नेपाल में अवरेस्ट को सागर मत्था बोला जाता है and all in world में अप लोगा average बोला जाता है then 14 number who has become the first baller in women's cricket to pick 300 international wickets यह जूलन गोश्वामी ने लिया था तबका current किया आता है देखिए एकदम past past के day ही दिये हुए सब September में दिये हुए है तो आप लोगो अच्छी तरह से precisely पढ़ना पड़ेगा तो यहां पर आप लोगा 16 September होगा correct answer then friends आप आप लोगा जो reasoning का section है मैं पूरा आप लोगो solution प्रोवाइड करोंगा then reasoning है उसके आद आप लोगा arithmetic reasoning 15 marks के थे then arithmetic यानि के quantitative aptitude भी से बोलता है यह 20 marks का था then जो toughest question section है English के बाद English से भी 20 marks था then उसके आद आप लोगा DI data interpretation data analysis and data sufficiency इसके उपर में especially class चला रहा हूँ क्योंकि यह बहुत ही important एक section है 20 marks यहां पर आप लोग 20 के 20 मिल सकता है बट किया यह थोड़ से lengthy होते हैं तो उनको यह आप लोग को solution मैं पूरा अच्छी तरह से एक-एक question में solve करोंगा then जो last section है यह computer का section था computer के section में आप लोग office का जो भी pdf है मैं आप लोगो बात में provide करा दोंगा इसके पहले मैंने class चला है थो वह भी बहुत सारे question आप लोगे common आये थे तो सबसे पहला question यहां पर है 91st which key combination is used to insert a page break in ms word page break का इसी कर सकते हैं हम लोग word में control plus enter जब दबाएंगे तब then next if you need to change the typeface of the document which menu will you choose document का typeface change करन then next and 93 which option is not the data menu in ms excel ms excel में इन में से concern नहीं रहता freeze plan नहीं रहता then 94 which symbol do you use to start formula in ms excel ms excel में हम लोग कोई भी formula लिखने के लिए एकदम देखिएगा left के right side के उपर में आप लोगो का excel रहता है वहाँ पे equal to जब लिखते हैं तब हम लोग formula ही start करते हैं तो correct answer option B होगा then 95th which of the following is not front style इन में से concern style नहीं है मतलब कॉनसे style में आप लिखनी सकते हैं तो bold जो मोटे मोटे होता है italic जो फुरसे चेड़ा चेड़ा होता है और regular जो आप लोग नॉर्मली यूज करते हो then super script कोई front style नहीं है तो correct answer option D होगा then next 96 what is the sort key to open the open dialogue box in ms word यह control F12 अगर क्लिक करोगा तो dialogue box open हो रहता है then 97 which file format can add to power points so so जो power point ppt हम लोग बोलते हैं तो उसमें कौन से type के file यूज हम लोग add कर सकते है mpeg जिसे हम लोग video file बोलते हैं add कर सकते है jpg na key picture file इसे भी add कर सकते है rtf यह फाइल भी हम लोग add कर सकते हैं यहाँ पर option D all of these correct होगा then next 98 what is the sort key to insert a new slide into the current presentation new slide करने के लिए हम लोग control M क्लिक करते हैं जो मैं आप लोग का slide बनाता हो तो control M क्लिक करने से नया slide आप लोग का आ जाता है then next है 99 Microsoft Office professional information manager is जिसे हम लोग outlook बोलते हैं Microsoft Outlook जिसे बोलते हैं option C correct है Microsoft Outlook then last question of the session friends holding the mouse button down while moving an object or text is known as इसे क्या बोलते हैं जैसे आप लोग का यहां पर एक file है और यहां पर एक file है आप लोग इस file को इसके अंदर लिके जाना जाते हैं कहीं भी लिके जाना जाते हो तो हम लोग क्या करते हैं इसको double click करके जवा के रखके यहां पर लेके जाते हैं फिर छोड़ देते हैं तो इसे हम लोग dragging बोलते हैं तो correct answer option B हो सब एकदम एक्स्प्रेंशन के साथ पीडियेफ के साथ आप लोगों में लेके आऊंगा नेक्स्ट वीडियो में तो तब तक के लिए बनिये रही है अगर आपको मेरा एफट पसंद आ रहा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंश को भी यह सब पीडियेफ सेयर कीजिए ताकि वो लोग भी फ्रूटफुल हो सके और अगर आपको और भी ज्यादा पसंद आ है तो मेरे चैनल को लाइक कर सकते हैं अपने फ्रेंश को बता सकते हैं उनको भी सब्सक्राइब करने बोल सकते हैं तो तब तक के लिए इतना ही फ्रेंश सकते हैं अब्योग और ऱो फटरी जो है वग करने गे खला़ करने हैं तो अ